Hello Dosto, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ My11Circle से अगर आप अपने पैसों को withdraw करना चाहते हैं तो चलिए देखते हैं My11Circle से पैसा कैसे निकालते हैं। तो इसके लिए आपको अपना My11Circle ओपन करने के बाद ऊपर आपको राइट साइड में आपके पास जितना भी पैसा होगा वो दिख जाएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे बिनिंग बैलेंस में जितना भी पैसा आपके पास होगा उसको आप withdraw कर सकते हैं। तो यहाँ पे withdraw पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अगर आपने kyc नहीं किया है तो पहले आपको अपना kyc करना होगा, तभी आप पैसा withdraw कर सकते हैं। तो यहाँ पे कंप्लीट माई kyc पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आधार कार्ड या फिर ड्राइविंग लाइसेंस या फिर वोटर आईडी कार्ड या पासपोर्ट, इनमें से किसी भी एक डॉक्यूमेंट का यूज़ करके आप वेरीफाई कर सकते हैं। तो वो kyc कैसे करते हैं इसके लिए मैंने पिछले वीडियो में बताया है, अगर आपने नहीं देखा है उस वीडियो को आप देख सकते हैं, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप अपना kyc कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। और अगर आपने पहले से ही kyc कर रखा है तो आपको अपना पैसा को withdraw करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे आपको करना क्या होगा, आप बैंक अकाउंट लिंक अगर आप करना चाहते हैं तो बैंक अकाउंट लिंक कर सकते हैं, या फिर अगर आप upi से पैसा withdraw करना चाहते हैं तो upi आईडी यहाँ पे लिंक कर सकते हैं। तो अगर आप बैंक अकाउंट लिंक करना चाहते हैं तो यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट नंबर आपको इंटर कर देना है। फिर से यहाँ पे आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर इंटर करना है और यहाँ पे आपको अपना IFSC कोड इंटर कर देना है और यहाँ पे आपको बैंक अकाउंट लिंक कर लेना है। और अगर आप upi से पैसा withdraw करना चाहते हैं तो upi पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको इंटर योर upi आईडी में यहाँ पे आपको अपना upi आईडी इंटर कर देना है और फिर सेव पे क्लिक करना है। उसके बाद कंफर्म पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ जाएगा, तो ओटीपी को आपको यहाँ पे इंटर करके वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका upi ID My11Circle में लिंक हो जाएगा। तो यहाँ से आपको अपना upi आईडी को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप अपना फंड को withdraw करने के लिए यहाँ पे आपको इंटर अमाउंट में जितना रुपए आप withdraw करना चाहते हैं यहाँ पे इंटर करना है। मिनिमम आप पचास रुपये withdraw कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम पचास रुपये एग्जांपल के लिए हम withdraw आप करके दिखाने वाले हैं। तो पचास रुपये यहाँ पे हम इंटर करते हैं, withdraw पे यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। उसके बाद कंफर्म का ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे हम कंफर्म पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारा withdrawal रिक्वेस्ट सबमिट हो जाएगा। तो यहाँ पे withdrawal रिक्वेस्ट सबमिट करने के बाद एक्सपेक्टेड डेट में यहाँ पे देख सकते हैं आठ अप्रैल यहाँ पे हमें दिखा रहा है। तो हमने आठ अप्रैल को ही withdrawal रिक्वेस्ट सबमिट किया था। तो यहाँ पे जो भी पैसा है हमें इंस्टेंट मिल जाता है, लेकिन हमें कोई मैसेज नहीं आया था, जिसकी वजह से हम यहाँ पे बाद में हमें पता चला कि पैसा आ चुका है। तो हमने अपना यहाँ पे मोबाइल बैंकिंग ओपन करके चेक किया तो पैसा आ चुका था, लेकिन मुझे कोई मैसेज नहीं आया था, जिसकी वजह से पता नहीं चला। तो आप भी अपना अपने अकाउंट में चेक कर लीजिएगा withdraw करने से पहले कि कितना बैलेंस है, ताकि आपको पता चल पाए कि आपका पैसा आया है या नहीं आया है। और जो भी पैसा आपको मिलता है वो आपको Rummy सर्कल के नाम से देखने को मिलेगा। Rummy सर्कल और My11Circle दोनों एक ही कंपनी है, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।